वर्ल्ड कप 2023 के सेमीफाइनल में किन चार टीमों के बीच टक्कर होगी? पूरे 36 दिन और 41 मैच के बाद इसकी तस्वीर लगभग साफ हो गई है। जिन टीमों के पहुँचने की उम्मीद शुरू से लगाई जा रही थी, उसमें से मेजबान भारत और ऑस्ट्रेलिया ने तो अपनी जगह बना ही ली है। सबको चौंकाते हुए डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड इस बार क्वालिफाई करने से चूक गई। उसकी जगह साउथ अफ्रीका की एक बार फिर वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में वापसी हुई, जिसकी उम्मीद हर किसी को नहीं थी। चौथी टीम के लिए टक्कर चल रही थी और गुरुवार 9 नवंबर को यह भी लगभग साफ हो गया। बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में गुरुवार को न्यूजीलैंड ने बेहद आसानी से श्रीलंका को पाँच विकेट से हरा दिया। इसके साथ ही उसका सेमीफाइनल में पहुँचना निन्यानवे फ़ीसदी तक पक्का हो गया। उसकी टक्कर में pakistan और afghanistan थे, लेकिन afghanistan की स्थिति तो अब असंभव हो गई है। pakistan के लिए भी ये स्थिति असंभव जैसी ही है और उसका भी सेमीफाइनल में पहुँचने का चांस भी नाम मात्र ही है। ऐसे में इसे पक्का ही समझ लिया जाए कि 19 नवंबर को होने वाले फाइनल में कौन-कौन सी टीम खेलने वाली है। उसका फैसला भारत, साउथ अफ्रीका, australia और न्यूजीलैंड की टक्कर से ही होगा। अब टीमों की तस्वीर साफ हो गई है तो ये भी जानना जरूरी है कि कौन सी टीमें कब और कहां भिड़ेंगी। इसके लिए पॉइंट्स टेबल और फॉर्मेट को समझना होगा। टीम इंडिया पॉइंट्स टेबल में पहले स्थान पर है और यहीं बनी रहेगी। दूसरे नंबर पर फिलहाल southafrica है, जबकि तीसरे नंबर पर australia। दोनों का एक-एक मैच बाकी है और उसके हिसाब से जगह बदल सकती है। चौथे नंबर पर न्यूजीलैंड या फिर pakistan, अगर वो कोई करिश्मा कर दे, ही रहेगी। फॉर्मेट के मुताबिक पहले नंबर वाली टीम का सामना चौथी पोजीशन वाली टीम से होगा, जबकि दूसरे और तीसरे नंबर की टीमें आपस में टकराएँगी। इससे साफ है कि भारत का सामना न्यूजीलैंड या pakistan से होगा, जबकि southafrica और australia आपस में टकराएँगे। भारत और न्यूजीलैंड के बीच सेमीफाइनल मैच में पिछले वर्ल्ड कप के रिपीट जैसा होगा। 2019 में भी दोनों टीमों की सेमीफाइनल में टक्कर हुई और दोनों के बीच पहला सेमीफाइनल खेला गया था। इस बार भी भारत और न्यूजीलैंड के बीच पहला सेमीफाइनल होगा, जो 15 नवंबर को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में हो सकता है। वहीं 16 नवंबर को कोलकाता के ईडन गार्डन्स में southafrica और australia भिड़ेंगे। दोनों ही सेमीफाइनल के लिए रिजर्व डे भी रखा गया है।